दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे बॉलीवुड फिल्म marjaavaan से जुड़े कुछ अनसुने और रोचक बातों के बारे में। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल factscreatorji को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें। marjaavaan hindi लैंग्वेज में बनी एक रोमांटिक एक्शन मसाला फिल्म है जो 15 नवंबर 2019 को रिलीज हुई थी। इस फिल्म में Siddharth Malhotra, Ritesh Deshmukh, Tara satariya और Rakul preet singh जैसे कई बड़े एक्टर्स नजर आए थे। इसके अलावा इसमें नोरा फतेही और नुसरत भरूचा भी अलग-अलग आइटम सॉन्ग में कैमियो करती नजर आई थी। इस फिल्म की स्टोरी और डायरेक्शन का काम मिलाप जावेरी ने किया था। इसके अलावा marjaavaan फिल्म के प्रोडक्शन की बात करें तो इस फिल्म को भूषण कुमार और निखिल आडवाणी ने मिलकर प्रोड्यूस किया था। इस फिल्म का म्यूजिक तनिष्क बागची, मीट ब्रोस, पायल देव और योयो हनी सिंह ने मिलकर कंपोज किया था। फिल्म में कुल आठ गाने थे और सभी गाने उस साल काफी ज्यादा पसंद किए गए थे। खासकर जुबिन नौटियाल का गाया गाना तुम ही आना उस साल सबसे ज्यादा पॉपुलर हुआ था। आपको बता दें इस फिल्म के कई गाने पुराने गानों से दोबारा रिक्रिएट किए गए थे। इनमें एक गाना एक तो कम जिंदगानी अनिल कपूर की फिल्म जांबाज के गाने प्यार दो प्यार लो से रीमिक्स किया गया था। आपको बता दें ओरिजिनल गाने को अक्षय कुमार की multi star comedy film thank you के म्यूजिक डायरेक्टर प्रीतम ने भी इस्तेमाल किया था। marjaavaan फिल्म का दूसरा गाना हैया हो विनोद खन्ना की फिल्म दयावान के गाने चाहे मेरी जान तू ले ले से दोबारा रिक्रिएट किया गया था। इसके अलावा तीसरा गाना किन्ना सोना पाकिस्तानी सूफी सिंगर नुसरत फतेह अली खान की ओरिजिनल कव्वाली किन्ना सोना तैनू से इंस्पायर्ड था, जिसे पाकिस्तान के ही सिंगर आतिफ असलम ने गाया था। लेकिन पाकिस्तानी कलाकारों के इंडिया में बैन होने की वजह से इस गाने का काफी विरोध किया गया था, जिसकी वजह से ये गाना दोबारा जुबिन नौटियाल से रिकॉर्ड करवाया गया। इसके अलावा फिल्म के लिए रिकॉर्ड किए गए दो गाने फिल्म में नहीं रखे गए थे। इनमें हनी सिंह का गाना पीयू डटके और मसक्कली 2.0 फिल्म की रिलीज के काफी दिनों बाद रिलीज किए गए थे। आपको बता दें मसक्कली 2.0 साल 2009 में रिलीज हुई फिल्म दिल्ली 6 के गाने मसक्कली से दोबारा रिक्रिएट किया गया था, जो ऑडियंस को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया और सोशल मीडिया पर भी इसे कई दिनों तक ट्रोल किया गया था। marjaavaan फिल्म की स्टोरी लाइन की बात करें तो फिल्म में Siddharth Malhotra, रघु, Ritesh Deshmukh, विष्णु शेट्टी और Tara satariya जोया के किरदार में नजर आई हैं। रघु अनाथ है जिसे बचपन से ही विष्णु के फादर अन्ना ने पाला है, जो बहुत बड़ा गैंगस्टर है। अन्ना हमेशा से ही रघु को अपने बेटे से ज्यादा चाहता है, इसी वजह से विष्णु रघु से नफरत करता है। इसी बीच रघु की लाइफ में जोया की एंट्री होती है। दोनों काफी ज्यादा खुश रहते हैं, लेकिन विष्णु उनकी खुशियां छीनना चाहता है और तभी ऐसी सिचुएशन बना लेता है कि रघु जोया को खुद गोली मार देता है। इसके बाद रघु जेल चला जाता है। जेल से वापस आने के बाद वो कैसे रघु से बदला लेता है, यही सब इस फिल्म में दिखाया गया है।
इस फिल्म में कई जगह हमें दमदार डायलॉग देखने को मिलते हैं, साथ ही साथ कई जगह Siddharth Malhotra के एक्शन सीक्वेंस भी कमाल के हैं। 30 अक्टूबर 2018 में Siddharth Malhotra ने एक पोस्टर रिलीज किया था, जिसमें उन्होंने बताया था कि ये फिल्म 2 अक्टूबर 2019 में रिलीज की जाएगी, लेकिन इस दिन ऋतिक रोशन और टाइगर श्रॉफ की फिल्म वॉर रिलीज होने वाली थी। इसी वजह से मेकर्स ने marjaavaan की रिलीज डेट आगे बढ़ाकर 8 नवंबर कर दी थी। लेकिन इस दिन आयुष्मान खुराना की फिल्म बाला की रिलीज होने वाली थी। इसके बाद मेकर्स ने फाइनली इस फिल्म को 15 नवंबर को रिलीज किया। इस फिल्म को क्रिटिक्स की तरफ से ज्यादातर नेगेटिव रिव्यू ही मिले थे। हालांकि ऑडियंस ने इस फिल्म के लिए काफी ज्यादा प्यार दिखाया था, इसीलिए ये फिल्म अपना बजट निकालने में कामयाब रही। फिल्म के बजट और बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में बात की जाए तो इस फिल्म का बजट 38 करोड़ रुपए का था। वहीं इसने इंडिया से बॉक्स ऑफिस कलेक्शन लगभग 48 करोड़ रुपए का किया था। और अगर इसके world wide box office collection की बात की जाए तो इसने लगभग छियासठ करोड़ रुपए की कमाई की थी। हालांकि इस फिल्म से ऑडियंस को काफी ज्यादा उम्मीदें थी, लेकिन काफी लोगों की उम्मीदों पर यह फिल्म खरी नहीं उतर पाई और बॉक्स ऑफिस पर एबव एवरेज साबित हुई। marjaavaan के अलावा साल 2019 में कई बड़ी फिल्में रिलीज हुई थी, जिन्होंने बॉक्स ऑफिस पर जमकर कमाई की थी। फिल्म के एक सीन में Siddharth Malhotra कुछ गुंडों से लड़ते हैं और इस सीन में उनके शोल्डर और पीठ पर आग लगी होती है। इस सीन को शूट करने से पहले टीम ने बॉडी डबल का इस्तेमाल करने की प्लानिंग की हुई थी, लेकिन Siddharth Malhotra को जब पता चला तो उन्होंने बॉडी डबल करने के लिए मना कर दिया और ये सीन खुद कंप्लीट किया था। हालांकि इस दौरान उन्हें थोड़ी चोट जरूर आ गई थी। इस बारे में फिल्म के डायरेक्टर मिलाप जावेरी भी सिद्धार्थ की कई इंटरव्यू में तारीफ कर चुके हैं। फिल्म में Siddharth Malhotra और Ritesh Deshmukh इंपॉर्टेंट रोल में नजर आए थे। इतना ही नहीं, marjaavaan में जब सिद्धार्थ के सामने Ritesh Deshmukh की एंट्री दिखाई जाती है तो वो फिल्म एक विलन का ही सुपरहिट गाना तेरी गलियां गुनगुनाते हुए नजर आते हैं। फिल्म में Ritesh Deshmukh पहली बार एक बौने के किरदार में नजर आए थे। आपको बता दें, Ritesh Deshmukh ने एक इंटरव्यू में बताया था कि ये उनके किरदार के सबसे टफ रोल्स में से एक था। marjaavaan की रिलीज से काफी टाइम पहले सिद्धार्थ ने एक इंटरव्यू में बताया था कि वो अपनी फिल्म में नाइंटीज टाइप हीरो का रोल प्ले करना चाहते हैं। इसके बाद सिद्धार्थ को ये मौका फिल्म marjaavaan में मिला। इस फिल्म में नाइंटीज की फिल्मों की तरह बदले की स्टोरी, दमदार डायलॉग और काफी सारे गाने रखे गए थे। तो दोस्तों, आप लोगों को वीडियो कैसा लगा? पसंद आए इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल factscreatorji को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें।